Gonjiam haunted asylum ये एक Korean horror movie है जो साल 2018 में रिलीज़ हुई थी और ये एक असली घटना पर आधारित है दोस्तों। लेकिन वो घटना क्या है वो मैं आपको फिल्म के एंड में बताऊंगा। फिलहाल अभी हम लोग कहानी सुनते हैं, तो चलिए सीधा स्टार्ट करते हैं। तो कहानी की शुरुआत होती है और हम दो लौंडों को देखते हैं जो कि gonjiam haunted asylum में घुसे हुए रहते हैं, जो कि एक मेंटल हॉस्पिटल था और वो बंद किया गया था क्योंकि लोगों का कहना था कि वहाँ पर भूत प्रेत होते हैं और वो लोग वहाँ पर भूत प्रेत को उंगली कर नहीं गए थे और वहाँ पर वो लोग एक रूम नंबर 402 का गेट खोलने की कोशिश कर रहे थे। लेकिन तभी तभी अचानक कुछ होता है, उन लोगों को वहाँ पर एक दरवाजे के पीछे कोई खड़ा नज़र आता है और बस तब से वो लोग गायब हो जाते हैं। अब यहाँ प्रेजेंट टाइम में एक लड़का जिसका नाम मैं फ़िलहाल कैप्टन ही रखता हूँ, उसका एक यूट्यूब चैनल था हॉरर टाइम्स। वो अपना एक ग्रुप इकट्ठा करता है और डिसाइड करते हैं कि वो उस मेंटल हॉस्पिटल के अंदर घुसेगा जब से उसे इन दोनों लड़कों की मिसिंग केस के बारे में पता चला है। वो यहाँ पर शुरुआत में पहले उस हॉन्टेड असाइलम के बारे में बहुत कुछ बताता है जिसे मैं आपको बताना चाहूँगा। लोगों का कहना था कि उस मेंटल हॉस्पिटल में काफ़ी सारे मेंटल पेशेंट एक साथ सुसाइड कर लेते हैं और तो और वहाँ की जो लेडी मेन डायरेक्टर थी, वो एक लेडी थी, वो इन सारे घटनाओं के बाद मिसिंग थी। लेकिन कुछ लोगों का ये भी मानना था कि वहाँ पर लोगों ने सुसाइड नहीं किया था बल्कि उन लोगों को गलत तरीके से मारा गया था और उन्हें मारने वाला और कोई नहीं बल्कि वो लेडी डायरेक्टर थी जो उन्हें मारने के बाद खुद सुसाइड कर लेती है। लेकिन सच क्या है झूठ क्या है वो तो अब एक राज़ी रह गया है। लेकिन क्या उस असाइलम में सचमुच कोई भूत वगैरह है, यही पता करने के लिए हमारा कैप्टन अपने ग्रुप के साथ उस असाइलम में घुसने का प्लान बनाता है। और वो लोग इस सिचुएशन को पूरा लाइव दिखाने वाले थे यूट्यूब पर, जिसके ज़रिए उन लोगों को पैसा मिलने वाला था और उन लोगों का टारगेट था कि वो लोग कम से कम एक मिलियन लोगों को लाइव ये फुटेज दिखाएंगे। दोस्तों उस ग्रुप में कैप्टन के अलावा तीन लड़कियां और तीन लड़कियां थी। लड़कियों का नाम था एयन, शार्लेट और जी हुन और बॉयज़ में थे सुंगहू, सुंगुक और जी हुन। अब वो ग्रुप असाइलम के लिए निकल पड़ते हैं और वहाँ पहुंचकर वो लोग अपना एक टेंट बनाते हैं, जिस टेंट में सिर्फ कैप्टन बैठने वाला था और वहाँ पर वो यूट्यूब चैनल को ऑपरेट करने वाला था। बाकी छः जन उस असाइलम के अंदर जाने वाले थे। अब ये छः लोग कैमरा वैमरा लेकर रेडी हो जाते हैं और वो लोग उस असाइलम के पीछे के तरफ से होते हुए उस असाइलम में घुसने की कोशिश करते हैं। वहाँ पर पहुँचते पहुँचते उन लोगों को एक पेड़ के झाड़ियों पर एक बड़ा सा अंडरवेयर गिरा हुआ मिलता है, जिसे वो लोग एक पेड़ में बांध देते हैं एज अ मार्क, ताकि वो लोग जब बाहर आ रहे हो तब वो लोग उस अंडरवेयर को देखते हुए बाहर तक पहुँच सके। अब वो छः जन असाइलम के अंदर घुसते हैं। चारों ओर एकदम शांति, सिर्फ अंधेरा और कुछ नहीं। वो लोग एक बोल पर होली वाटर छिड़कते हैं और उसे वहीं पर रख देते हैं उसका रिएक्शन देखने के लिए। अगर वो पानी में कुछ होता है तो उसका मतलब यहाँ आसपास में स्पिरिट्स है। उसके बाद वो लोग उस असाइलम को पूरा एक्सप्लोर करने लगते हैं। एक्सप्लोर करते वक्त उन्हें काफ़ी सारी तस्वीरें मिलती है पुराने टाइम की, जहाँ पर काफ़ी सारे पेशेंट्स उस लेडी डायरेक्टर के साथ बैठी हुई थी। लेकिन तभी अचानक पीछे में एक दरवाज़ा अपने आप बंद हो जाता है। ये देखकर सबकी फटके चार। लेकिन यहाँ पर वो लोग जो काम करने आए हैं उस काम को कंप्लीट किए बगैर उन लोगों को जाना नहीं था, इसे वो लोग दो ग्रुप्स में डिवाइड हो जाते हैं और वो लोग अलग अलग फ्लोर्स को एक्सप्लोर करते हैं। तभी उन्हें वहाँ पर वो रूम नंबर 402 मिलता है, जिसका दरवाज़ा जितना भी खोलने का कोशिश करो साला खुलता ही नहीं है। इसके बाद हर कोई मिलकर एक रूम में इकट्ठा होता है जहाँ पर सीलिंग में चारों ओर घंटियाँ बंधी हुई थी। वहाँ पर वो लोग एक रिचुअल प्लान करने वाले थे। वो लोग मोमबत्ती वगैरह जलाकर रिचुअल स्टार्ट करते हैं, लेकिन अचानक वो मोमबत्ती बंद हो जाती है और वो सारे घंटियाँ बजने लगती है, जिसे सुनकर देखकर वहाँ पे ठहरा हर कोई एकदम डर जाता है और वहाँ से बाहर भागने लगता है। इस घटना के बाद चार्लेट और जियून काफ़ी ज़्यादा डर जाती है, लेकिन कैप्टन उन्हें संभालता है। वो बताता है कि देखो हम लोग एक मिलियन के काफ़ी करीब है, अगर तुम लोग अभी क्विट करती है तो हम लोग सब कुछ खो देंगे। लेकिन दोस्तों ताज्जुब की बात तो तब होती है जब कैप्टन कॉल करता है शुंगहू और शुंगवुक को। उन तीनों की बात सुनकर ये समझ में आ जाता है कि उस कमरे में जो बेल वेल बज रहा था वो सब इन लोगों का प्लान था। बाकी लोगों को इस बात का बिल्कुल भी भनक नहीं था कि ये तीनों बस यहाँ पर नाटक करके पैसा कमाना चाहते थे, लेकिन यहाँ पर सचमुच भूत है दोस्तों। वहाँ कैप्टन के कैंप के अंदर अचानक लाइट्स ऑन ऑफ होने लगता है, कंप्यूटर ऑन ऑफ होने लगता है, जिसे देखकर कैप्टन थोड़ा घबरा जाता है। यहाँ दूसरी ओर वो ग्रुप एक दूसरे कमरे में घुसते हैं जहाँ पर उन्हें एक डॉल मिलता है, जिस डॉल को देखकर शार्लेट बोलती है कि वो डॉल पहले किसी और कमरे में रखा हुआ था, लेकिन अब वो डॉल अपने आप इस कमरे में कहाँ से आई। वो डॉल उन पेशेंट्स में से किसी एक के हाथों में था जिन्होंने इससे पहले यहाँ पर सुसाइड किया था। शुंगू यहाँ पर बिना कुछ सोचे समझे उस डॉल को टच कर देता है, जिसे देखकर शार्लेट काफ़ी गुस्सा होती है। वो बोलती है ये सारी चीज़ें कर्स है, तुम्हें उसे छूना नहीं चाहिए था। शार्लेट वहाँ पर इस बात को लेकर काफ़ी झगड़ा कर रही थी, तब कैप्टन उन्हें संभालता है और उसे वीडियो आगे कंटिन्यू करने को बोलता है। वो लोग इस लाइव फुटेज को आगे कंटिन्यू करते हुए एक दूसरे कमरे में घुसते हैं जहाँ पर काफ़ी सारा अलमारी टाइप का चीज़ें रखा हुआ था, जिस पर एक होल बना हुआ था। शुंगू उस होल में हाथ घुसाता है और ऐसा प्रिटेंड करता है कि उसे कोई खींच रहा था, लेकिन वो मजाक कर रहा था। उसी को देखते हुए जी हुन भी अपना हाथ उसके अंदर घुसाती है, लेकिन उसका हाथ को कोई सचमुच खींच लेता है और जब वो बाहर निकालती तो उसके हाथ पर नाखूनों के निशान थे। हर कोई वहां पर एकदम डरा हुआ था। वहां उसी कमरे में शार्लेट भी मौजूद थी, जिसका बाल अचानक हवा में उड़ने लगता है। ये देखकर हर कोई एकदम वहां से बाहर भागने लगता है। शुंगुक और शुंगहू एकदम कंफ्यूज हो जाते हैं कि साला हम लोग तो यहाँ पर झूठ बोल रहे थे, लेकिन ये जो हो रहा है वो कुछ और ही चीज़ है, और उन्हें इस बात का एहसास हो चुका था कि यहाँ पर सचमुच स्पिरिट्स है। वहाँ दूसरी ओर एओन और जियून जो उस रूम नंबर 402 का गेट खोलने की कोशिश कर रहे थे, उन्हें भी शार्लेट की चीखने चिल्लाने की आवाज़ें सुनाई देती है। शार्लेट और जियून जिसके हाथ पर किसी स्पिरिट्स ने नोच लिया था, वो दोनों डिसाइड करते हैं कि वो लोग अब यहाँ पर नहीं रुकेंगे और वो लोग उस असाइलम को छोड़कर निकल जाते हैं। शुंगुक और शुंगवू उन दोनों को ही इस काम को अब आगे बढ़ाने में डर लग रहा था, इसीलिए वो कैप्टन को कॉल करके बोलता है कि हमें यहाँ पर इस काम को और आगे नहीं बढ़ाना चाहिए, यहाँ पर जो भी हो रहा है वो हम लोगों के हाथ से बाहर है। लेकिन थोड़ा ज़्यादा पैसा देने की लालच में कैप्टन उन्हें मना लेता है और वो लोग फिर से इस काम को आगे कंटिन्यू करते हैं। वो लोग हर एक कमरा का फुटेज ले ही रहे थे कि लेकिन अचानक उन लोगों के सामने एक व्हील चेयर अपने आप चल रहा था।
और तभी उस कमरे में जितना भी सामान था वो सब उड़ने लगता है और उन दोनों को आकर लगता है, जिसके कारण शुंगू बेहोश हो जाता है। चुंगू बाहर भागने की कोशिश करता है, लेकिन कोई अदृश्य चीज़ उसे भी खींच रही थी और यहाँ वहाँ पटक कर बेहोश कर देती है। दूसरी ओर शार्लेट और जीउन, जो कि उस असाइलम से बाहर भाग गई थी, वहाँ पर रास्ते में जीउन काफ़ी अजीब बर्ताव करने लग रही थी। ऐसा लग रहा था कि वो पोजेस हो चुकी है। उसे देखकर शार्लेट वहाँ भाग जाती है और उसे सामने में ही कैप्टन का कैंप नज़र आता है, जिसके अंदर घुसते ही वो देखते हैं कि वो फिर से असाइलम के अंदर आ गई है। उस कमरे में शार्लेट के अलावा एक और आदमी अंधेरे में खड़ा होकर था। शार्लेट उससे भागने की कोशिश कर रही थी और वो आदमी शार्लेट के पीछे पीछे आ रहा था। अचानक वो आदमी शार्लेट को पकड़ लेता है और हमें बस शार्लेट की चीखें ही सुनाई देती है। सारे टीम मेंबर्स के यहाँ वहाँ अलग अलग हो जाने पर कैप्टन को एक भी फुटेज नहीं मिल रहा था, जिसके कारण कैप्टन खुद डिसाइड करता है कि वो उस असाइलम के अंदर जाएगा। एक्चुअली बस उसे पैसे का लालच था और कुछ नहीं। यहाँ शोंगू को होश आने पर वो जल्दी से रूम नंबर 402 के गेट के पास जाता है, जहाँ पर एयन और जियून थे। वो वहाँ पर जाकर उन्हें बोल रहे थे कि हमें यहाँ से निकलना होगा, निकलना होगा, लेकिन तभी रूम नंबर 402 का गेट अपने आप खुलता है। वो तीनों अचानक अपने आप को उस रूम नंबर 402 के अंदर पाते हैं, जहाँ पर बाहर निकलने का रास्ता था ही नहीं। ज़मीन पर घुटनों तक पानी ही पानी था। उन लोगों को समझ में नहीं आ रहा था कि अब वो लोग यहाँ से बाहर निकलेंगे कैसे। तभी शोंगू अपना इंफ्रारेड कैमरा ऑन करता है, जहाँ पर उसे एक कोने में एक बच्ची लड़की खड़ी नज़र आती है। शोंगू को हर किसी के चेहरे के पास एक हाथ नज़र आ रहा था। धीरे धीरे वो देखता है हर एक की आंखें एकदम काली हो गई थी और तभी उसे पीछे से आकर कोई पकड़ लेता है और वो भी पोजेस हो जाता है। अब इस असाइलम में कोई भी जिंदा नहीं था। तभी हम देखते हैं कैप्टन उस असाइलम में घुसता है। कैप्टन को असाइलम के अंदर कोई भी नज़र नहीं आ रहा था, बस वहाँ पर कैमरे वगैरह गिरा हुआ था। तभी कैप्टन को ऐसा महसूस होता है कि उसके पीछे में आकर कोई उसके बॉडी से सटा हुआ है। इससे पहले कि कैप्टन पीछे मुड़कर देखता, वो आत्मा कैप्टन के ऊपर हमला कर देती है। अंत में हम कैप्टन को एक व्हील चेयर पे बैठा हुआ देखते हैं, जिसका हाथ जंजीर से बंधा हुआ था। उसे कोई धक्के मारकर एक लैब रूम में लेकर जा रहा था। हम बाकी सारे लोगों को हर एक अलग-अलग कमरे में देखते हैं, जो कि कमरे के अंदर से कैप्टन को देखकर चिल्ला रहे थे और वो जो कोई भी था वो कैप्टन को व्हील चेयर में बैठाकर अंधेरे में लैब के अंदर लेकर चला जाता है और बस मूवी ख़त्म। मूवी के एंड क्रेडिट सीन में हम देखते हैं जो वाटर, होली वाटर शार्लेट ने घुसते साथ ही उस असाइलम के अंदर बिछाया था, उस पानी में हलचल होने लगती है और बस मूवी यहाँ पर ख़त्म। हे दोस्तों, पता है वो लाइव फुटेज जो वो लोग यूट्यूब पर दिखा रहे थे वो कब बंद होता है? जब कैप्टन अपने दोस्त पार्टनर को कॉल करके बोलते हैं ना कि हाँ तुम लोग बहुत अच्छा एक्टिंग कर रहे हो, जब हमें पता चलता है कि वो लोग नाटक कर रहे थे वहाँ पे, उस वक्त कैप्टन के टेंट पर जो लाइट्स ऑफ होता है उसके बाद ही वो सारा लाइव बंद हो जाता है। कैप्टन अपने स्क्रीन्स पर देख रहा था कि वो मिलियंस पे पहुंचने वाला है, बट एक्चुअली ये सारा चीज़ उसे स्प्लिट्स दिखा रहा था।
दूसरी बात, मैंने एक गलती कर दी एंड में, जो मैंने बोला ना कैप्टन को व्हील चेयर में बैठा कर कोई उस लेबोरेटरी रूम में घुसा देता है, बस मूवी ख़त्म होता है वहाँ पे। एक्चुअली उस व्हील चेयर पे ना कैप्टन नहीं था, बल्कि वो आदमी जो सोंगू, जो मतलब कमरे के अंदर सब उड़ रहा था और उसको आके लगता है और वो बेहोश हो जाता है, वो शोंगू था। कैप्टन तो मारा जाता है। I am so sorry guys, मैं वो चेंज नहीं कर पाया क्योंकि मुझे काफ़ी प्रॉब्लम्स हो रही थी उसको मतलब फिर से कट करके मतलब वॉइस ओवर करने में। I am so sorry guys. But अब आते हैं मूवी पर। मूवी ए वन है गाइस, आप लोग जाकर देखो मूवी, बहुत अच्छी मूवी है। आपको ना मतलब इस मूवी को देखने के बाद दो से तीन दिन तो यार आपके अंदर डर रहेगा ही रहेगा। मुझे अब खुद डर लग रहा है, मतलब डर नहीं बोलूँगा बट हाँ मुझे ना अच्छा डर ही लग रहा है यार। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना। मुझे मूवी बहुत अच्छी लगी, आप लोग मूवी जाकर देखो। मैं मूवी को दस में से साढ़े आठ नौ दे दूँगा। पता नहीं मैं एक पॉइंट किस लिए काट रहा हूँ, बट काट रहा हूँ, ऐसा you know professional type का लगता है। <laughs> हटाओ यार, मूवी जाकर देखो, एंजॉय करो। वीडियो पसंद आए तो लाइक करो। मिलता है किसी और दिन, तब तक के लिए have a nice day.